बालों को बहुत ही तेजी से लंबा और घना कर देगा ये उपाय, बस इस तरीके से कर लेना। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ROGANUSAR में एक और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ है। महिलाओं को अपने बालों के प्रति बहुत लगाव होता है। हर लड़की की चाहत होती है कि उसके लंबे और घने बाल हों, लेकिन और घने बाल देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। लंबे बालों से ना सिर्फ आप खूबसूरत लगते हैं बल्कि खूबसूरत महसूस भी करते हैं। ये आपके आत्मविश्वास को बढ़ाता है। लंबे बाल आपकी खूबसूरती को चार चांद लगा देते हैं। ये आपकी खूबसूरती को और बढ़ाते हैं। आजकल की इस भाग दौड़ भरी जिंदगी में कई लड़कियों के लिए लंबे बाल सिर्फ एक ख्वाहिश ही बनकर रह गए हैं। बालों से ही आपकी खूबसूरती निखरती है, लेकिन बालों का झड़ना आजकल आम समस्या हो गया है। लेकिन पतले बाल और गंजापन एक ऐसी समस्या है जिसे हर कोई जल्द से जल्द ठीक करना चाहता है। कुछ सामान्य कारक जो बालों को पतला बनाते हैं उनमें शामिल है शारीरिक या भावनात्मक तनाव, हार्मोन्स असंतुलित होना, पोषण की कमी, प्रदूषण, एलर्जी, बालों के लिए हानिकारक उत्पादों का इस्तेमाल करना, बालों की देखभाल सही से न करना और आनुवांशिक कारण। लेकिन बालों को कुछ तरीकों से लंबा और घना किया जा सकता है। इसलिए आज हम आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे gharelu उपाय बताने जा रहे हैं जिसे अपनाकर आप अपने बालों को तेजी से लंबा और घना कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे और आपके लंबे बालों का सपना अधूरा रह जाए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर एक, एलोवेरा। जी हाँ दोस्तों, एलोवेरा में कई तरह के औषधीय गुण मौजूद होते हैं। इसका इस्तेमाल होम्योपैथी दवाइयाँ बनाने में भी किया जाता है। साथ ही एलोवेरा त्वचा और बालों के लिए भी लाभदायक होता है। इसमें विटामिन की भरपूर मात्रा होती है जो बालों से अतिरिक्त तेल को हटाने में मदद करता है। यह बालों को मजबूती देकर उसे झड़ने से रोकता है। ऐसे में एलोवेरा से आप बालों का मॉइस्चराइजर भी बना सकते हैं। इसके लिए आप एक गिलास पानी में आधा कप एलोवेरा जूस मिला लें। इस मॉइस्चराइजर को स्टॉक करके रख लें। अपने बालों को स्टाइल देने से पहले इस मॉइस्चराइजर का स्प्रे अपने बालों पर करने से स्मूथ हो जाएंगे। नंबर दो, अंडा। जी हाँ दोस्तों, अंडे ओमेगा थ्री का एक उत्कृष्ट सोर्स है और इसमें बायोटीन भी होता है जो बालों के विकास के लिए अच्छा होता है।
जब नियमित रूप से उपयोग किया जाता है तो अंडे का उपचार किसी व्यक्ति के बालों को घना और मजबूत करने में मदद करता है। इसके लिए आपको चाहिए एक या दो अंडे और एक शॉवर कैप चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एक या दो पूरे अंडे लें और इसे अच्छे से फेंट लें। फिर इस मिश्रण को अपने पूरे बालों में लगाएं। अपने बालों को शॉवर कैप से ढक लें। एक घंटे के लिए रखें और इसे शैम्पू से धो लें। इसके बाद आप कंडीशनर का उपयोग कर लें। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रहे कि पूरे अंडे का उपचार महीने में एक बार लगाया जा सकता है, जबकि हर सप्ताह में अंडे के सफ़ेद हिस्से का प्रयोग किया जा सकता है। नंबर तीन, ग्रीन टी। जी हाँ दोस्तों, ग्रीन टी स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। ग्रीन टी आपके बालों को बढ़ाने में भी मदद करता है। रोजाना ग्रीन टी के एक्सट्रैक्ट का सेवन करने से कुछ ही महीनों में आपके बालों की लंबाई बढ़ सकती है। नंबर चार, करी पत्ता। जी हाँ दोस्तों, करी पत्ता बीटा कैरोटीन और प्रोटीन का एक समृद्ध स्रोत है। यह बालों के झड़ने को कम करता है और तेजी से बालों के विकास में मदद करता है। यह डैंड्रफ को कम करने के लिए आपके स्कैल्प को मॉइस्चराइज भी कर सकता है। इसके लिए आपको चाहिए आधा कप नारियल का तेल, एक कटोरी करी पत्ता। जी हाँ दोस्तों, करी पत्ता को नारियल के तेल में गर्म करें, फिर पत्तियों को तेल के मिश्रण से निकालें और इसे अपने बालों में लगाएं। थोड़ी देर के लिए अपने बालों की मालिश करें और फिर बालों को अच्छे से धो लें। नंबर पाँच, रोजमेरी। जी हाँ दोस्तों, रोजमेरी बालों को बढ़ाने में काफ़ी कारगर है। इसके इस्तेमाल से बालों के विकास को बढ़ावा मिलता है। इसके इस्तेमाल का तरीका भी बिल्कुल ही अलग है। शैम्पू में रोजमेरी के तेल की दस से बारह बूंदें मिला लें, फिर रोजाना इसका इस्तेमाल करें। छः महीने में आपको असर दिखाई देने लगेगा।